हाय फ्रेंड, मेरा नाम कंचन कुमार है और आप देख रहे हैं Kanchan Kids यूट्यूब चैनल। आज हम लोग को सर पढ़ाएंगे जोड़ घटा गुणा भागा। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं।
जोड़, घटाव, गुना और भाग बनाना सीखेंगे और बहुत ही आसानी से। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जोड़ बनाना सीखते हैं। तो देखिए इसमें करना क्या होता है, तो इसमें ऊपर वाले संख्या को नीचे वाले संख्या के साथ जोड़कर इसके सामने लिखा जाता है। इसमें भी पाँच और तीन को जोड़कर यहाँ पर लिखेंगे, दो और चार को जोड़कर इसके सामने लिखेंगे, आठ और एक इसे जोड़कर इसके सामने में लिखेंगे। तो जोड़ करना हम इस साइड से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर सबसे पहले तीन है और इसके नीचे दो है, तो तीन में दो को जोड़ना है। तो देखिए यहाँ पर तीन है तो तीन लकीर खींच लेना है, एक दो तीन। फिर देखिए इसके नीचे दो है तो इसके साथ में दो लकीर और खींचना है, एक दो। अब क्या करना है, तो अब इन सभी लकीरों को एक साथ गिन लेना है। तो गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच। तो पाँच हो गया, तो पाँच को हम यहाँ पर लिख देंगे। इसके बाद देखिए ऊपर में पाँच है तो पाँच लकीर खींच लीजिए, एक दो तीन चार पाँच। फिर इसके सामने नीचे में तीन है तो तीन लकीर इसके साथ खींचिए, एक दो तीन। अब इन सभी लकीरों को एक साथ गिन लेना है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो इसे जोड़ने के बाद आठ आ गया, तो आठ को हम यहाँ पर लिख देंगे। इसके आगे देखिए ऊपर में दो है तो दो लकीर खींचिए, एक दो। फिर इसके सामने नीचे में चार है तो चार लकीर इसके साथ खींचना है, एक दो तीन चार। अब इन सभी लकीरों को एक साथ गिन लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः। छः आ गया तो इसको यहाँ पर लिख दीजिए। इसके बाद देखिए ऊपर में आठ है तो आठ लकीर खींचिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। फिर देखिए इसके सामने नीचे में एक है तो एक लकीर और खींचिए। अब क्या करना है, तो अब इन सभी लकीरों को एक साथ गिन लेना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। नौ आ गया तो इसे यहाँ पर लिख देना है। तो इसे जोड़ने के बाद आ गया नौ हज़ार छः सौ पचासी। तो ये हो गया इसका आंसर। अब चलिए घटाना सीखते हैं। अब चलिए घटाव बनाना सीखते हैं। तो इसमें करना क्या होता है, तो इसमें नीचे वाले संख्या को ऊपर वाले संख्या से घटाकर और इसके सामने लिखा जाता है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले पाँच है तो पाँच लकीर खींच लेना है, एक दो तीन चार पाँच। अब क्या करना है, तो देखिए इसके नीचे चार है तो इसमें से चार लकीर को काट देना है, क्योंकि हम यहाँ पर घटाव बनाते हैं इसलिए इसमें से काट देना है। जोड़ में हम जोड़ देते थे और घटाव में काट देना है। तो नीचे चार है तो चार लकीर को काट दीजिए, एक, दो, तीन, चार। तो देखिए चार लकीर को काट चुके हैं तो कितना लकीर बचा है? तो यहाँ पर एक लकीर बचा है तो यहाँ पर हम एक को लिख देंगे। इसके बाद देखिए इसके ऊपर नौ है तो नौ लकीर को खींच लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। इसके बाद देखिए इसके नीचे तीन है तो इसमें से तीन लकीर को काट देना है। एक, दो, तीन। तीन लकीर को काट दिए हैं। अब देखिए कितना लकीर बचा है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः लकीर बचा है तो यहाँ पर छः को लिख देना है। अब इसके आगे देखिए ऊपर में आठ है तो आठ लकीर खींच लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। फिर इसके सामने नीचे में पाँच है तो इसमें से पाँच लकीर को काट दीजिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो पाँच लकीर को काट दिए हैं। अब देखिए कितना लकीर बचा है। एक, दो, तीन। तीन लकीर बचा है तो यहाँ पर तीन को लिख देना है। अब इसके आगे देखिए ऊपर में छः है तो छः लकीर को खींच लेना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर देखिए इसके सामने नीचे में दो है तो इसमें से दो लकीर को काट देना है। एक, दो। तो दो लकीर को काट दिए हैं। अब देखिए कितना लकीर बचा है। एक, दो, तीन, चार। चार लकीर बचा है तो यहाँ पर चार को लिख देना है। तो गुना बनाने के लिए सबसे पहले आपको दो से लेकर नौ तक का पहाड़ा याद होना चाहिए, तभी आप इसे आसानी से समझ पाएंगे। तो इसमें करना क्या है, तो इसमें इसे और इसे गुना करके यहाँ पर लिखना होता है, फिर इसको और इसको गुना करके यहाँ पर लिखेंगे, फिर इसे और इसे गुना करके यहाँ पर लिखेंगे। तो चलिए इसमें गुना करना सीखते हैं। तो सबसे पहले हमें छः का पहाड़ा आठ बार पढ़ना है। तो चलिए छः का पहाड़ा आठ बार पढ़ते हैं। तो छः कम छः, छः दूना बारह, छः त्रिक अठारह, छः चक चौबीस, छः पंचे तीस, छः छः एक छत्तीस, छः सत्ते बयालीस, छः अठे अड़तालीस। तो छः का पहाड़ा आठ बार पढ़ते हैं तो अड़तालीस आ जाता है। अड़तालीस को हम ऐसे लिखते हैं चार और आठ। तो देखिए इस साइड में जो संख्या रहता है उसे हम यहाँ पर लिख देते हैं और इस साइड में जो संख्या आता है उसे हम अगले वाली संख्या के हासिल में लिख देते हैं। तो अड़तालीस का हो जाएगा आठ और हासिल में चला जाएगा चार। तो अब हमें छः का पहाड़ा एक बार पढ़ना है। तो छः का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो छः ही रहेगा और हासिल में चार है तो छः और चार हो जाएगा दस।
तो दस का लिखेंगे यहाँ पर ज़ीरो और हासिल में बच जाएगा एक, जिसे हम अगले वाले संख्या पर लिखेंगे। इसके बाद देखिए, इसके बाद हमें छः का पहाड़ा तीन बार पढ़ना है। तो चलिए छः का पहाड़ा तीन बार पढ़ते हैं। तो छः कम छः, छः दूना बारह, छः त्रिक अट्ठारह। तो छः का पहाड़ा तीन बार पढ़ने पर अठारह आ गया और हासिल में एक था। तो अठारह और एक हो जाएगा उन्नीस। तो उन्नीस को हम पूरा यहाँ पर लिख देंगे, क्योंकि इसके आगे कोई संख्या नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर पूरा लिख देंगे। तो 318 को 6 से गुना करने पर 1908 आ गया। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। सेकंड क्वेश्चन, तो इसमें सबसे पहले हमें आठ का पहाड़ा नौ बार पढ़ना है। तो चलिए आठ का पहाड़ा नौ बार पढ़ते हैं। तो आठ एक कम आठ, आठ दूना सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ छक बत्तीस, आठ पंचे चालीस, आठ छक अड़तालीस, आठ सते छप्पन, अठी अठी चौंसठ और आठ नवा बहत्तर। तो बहत्तर को हम ऐसे लिखते हैं। तो इस साइड में जो संख्या आता है उसे हम यहाँ पर लिख देते हैं। तो बहत्तर का हो जाएगा दो और हासिल में चला जाएगा सात अगले वाली संख्या पर। अब हमें आठ का पहाड़ा एक बार पढ़ना है। तो आठ का पहाड़ा एक बार पढ़ेंगे तो आठ ही रहेगा और हासिल में सात है तो आठ और सात हो जाएगा पंद्रह। तो पंद्रह का लिखेंगे पाँच और हासिल में फिर आ जाएगा एक। इसके बाद देखिए, इसके बाद हमें आठ का पहाड़ा दो बार पढ़ना है। तो आठ ही कम आठ, आठ दूना सोलह। तो आठ का पहाड़ा दो बार पढ़ते हैं तो सोलह आ जाता है और हासिल में एक है। तो सोलह और एक हो जाएगा सत्रह। तो सत्रह का लिखेंगे सात और हासिल में आ जाएगा एक। अब फिर हमें आठ का पहाड़ा दो बार पढ़ना है। तो आठ दुना हो जाएगा सोलह और हासिल में एक है तो सोलह और एक हो जाएगा सत्रह। तो सत्रह का लिखेंगे सात और हासिल में फिर आ जाएगा एक। इसके बाद देखिए, इसके बाद हमें आठ का पहाड़ा पाँच बार पढ़ना है। तो चलिए आठ का पहाड़ा पाँच बार पढ़ते हैं। तो आठ एक कम आठ, आठ दूना सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चक बत्तीस, आठ पंचे चालीस। तो आठ का पहाड़ा पाँच बार पढ़ते हैं तो चालीस आ जाता है और हासिल में एक है। तो चालीस और एक हो जाएगा इकतालीस। इसमें हमें छः सौ उनचालीस को तीन से भाग करना है। कैसे करेंगे? तो देखिए, इसमें सबसे पहले हम इस छः में तीन से भाग करेंगे, इसके बाद इस तीन में तीन से भाग करेंगे और सबसे लास्ट में हम नौ में तीन से भाग करेंगे।
तो देखिए सबसे पहले हम छः में तीन से भाग करेंगे। तो देखिए तीन का पहाड़ा हम कितना बार पढ़ें कि छः आ जाए या इससे थोड़ा कम आए, लेकिन छः से ज़्यादा नहीं आना चाहिए। तो चलिए तीन का पहाड़ा पढ़ते हैं। तो तीन एकम तीन, तीन दूना छः। तो तीन का पहाड़ा दो बार पढ़ते हैं तो छः आ जाता है, जो कि इसके बराबर है। तो इसे लिख लेंगे। तो तीन का पहाड़ा दो बार पढ़ेंगे तो छः आ जाएगा। अब देखिए इसे घटा लेना है। तो छः में से छः को घटाएंगे कितना होगा, तो छः में से छः को घटाएंगे तो जीरो आ जाएगा। तो जीरो आता है यानी कि हम इसे काट देते हैं। अब देखिए छः के आगे क्या है, तो छः के आगे तीन है, तो तीन को यहाँ पर उतार लेना है। अब देखिए तीन का पहाड़ा हम कितना बार पढ़ें कि तीन आ जाए, तो तीन का पहाड़ा हम एक बार पढ़ेंगे तीन आ जाएगा, तीन एकम तीन, तो इसे लिख लेंगे। अब देखिए इसे तीन में से तीन को घटा लेना है, तो तीन में से तीन को घटाएंगे तो कितना होगा, तो ये हो जाएगा ज़ीरो। अब देखिए छः का काम हो चुका है, तीन को भी उतार चुके हैं। इसके बाद बचा है नौ, तो नौ को हम यहाँ पर उतार लेंगे, ये ज़ीरो आएगा यानी कि ये कट जाएगा। अब देखिए तीन का पहाड़ा हम कितना बार पढ़ें कि नौ आ जाए, तो तीन एकम तीन, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, तो तीन का पहाड़ा हम तीन बार पढ़ेंगे तो नौ आ जाएगा, तो इसे लिख लेंगे। अब देखिए नौ में से नौ को घटा देना है, तो नौ में से नौ को घटाएंगे तो ज़ीरो आएगा यानी कि ये कट जाएगा। तो देखिए ये पूरा कट चुका है और यहाँ पर आया है दो सौ तेरह। तो छः सौ उनचालीस में तीन से भाग करने पर दो सौ तेरह ये आ गया इसका आंसर। अब चलिए एक और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दूसरा क्वेश्चन, इसमें हमें छः सौ चौरासी को दो से भाग करना है। कैसे करेंगे, तो देखिए सबसे पहले हम इस छः में दो से भाग करेंगे, इसके बाद आठ में दो से भाग करेंगे और सबसे लास्ट में चार में हम दो से भाग करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपको दो का पहाड़ा आना चाहिए। तो दो का पहाड़ा आपको आता ही है। तो देखिए दो का पहाड़ा हम कितना बार पढ़ें कि छः आ जाए या इससे थोड़ा कम आए। तो चलिए दो का पहाड़ा पढ़ते हैं। तो दो एकम दो, दो दूना चार, दो तिया छः, दो चौक आठ। तो दो का पहाड़ा चार बार पढ़ते हैं तो आठ आ जाता है, जो कि इस छः से ज़्यादा है, इसलिए हम दो का पहाड़ा तीन बार ही पढ़ेंगे। तो दो का पहाड़ा तीन बार पढ़ेंगे तो दो तिया हो जाएगा छः, तो छः को यहाँ पर लिख लेंगे। अब क्या करना है, तो अब इसे घटा लेना है। तो छः में से छः को घटाएंगे तो ज़ीरो आएगा यानी कि ये कट जाएगा। अब देखिए छः के आगे क्या है, तो छः के आगे आठ है, तो आठ को यहाँ पर उतार लेना है। अब देखिए दो का पहाड़ा हम कितना बार पढ़ें कि आठ आ जाए या इससे थोड़ा कम आए, तो दो एक कम दो, दो दूना चार, दो तिया छः, दो चक आठ। तो दो का पहाड़ा हम चार बार पढ़ते हैं तो आठ आ जाता है, तो इसे लिख लेंगे।
अब इसे घटा लेना है तो आठ में से आठ को घटाएंगे तो ज़ीरो आएगा, यानी कि ये कट जाएगा। तो देखिए छः का काम हो चुका है, आठ का काम हो चुका है, इसके बाद है चार, तो चार को यहाँ पर उतार लेना है। अब देखिए अब हम दो का पहाड़ा कितना बार पढ़ें कि चार आ जाए या इससे थोड़ा कम आए। तो चलिए दो का पहाड़ा पढ़ते हैं। तो दो एक कम दो, दो दूना चार, तो दो का पहाड़ा हम दो बार पढ़ते हैं तो चार आ जाता है, जो कि इसके बराबर है, तो इसे लिख लेते हैं। अब देखिए चार में से चार को घटा लेना है, तो चार में से चार को घटाएंगे तो ज़ीरो आएगा, यानी कि ये कट जाएगा। तो यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।